Hello friends, welcome to SH fashion world. आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ रोज़ वाला बॉर्डर, जिसे हम किस तरह से बनाएंगे, रोज़ वाले कास्ट ऑन हम किस तरह से करेंगे वो आज की वीडियो में सिखाऊंगी। आप इसको किसी भी प्रोजेक्ट के ऊपर अप्लाई कर सकते हो, जो भी आप बना सकते हो। जैसे नेक्स्ट से जो स्वेटर स्टार्ट होती है उसके ऊपर आप इसको बना सकते हो, या कोई भी प्रोजेक्ट, पोंचो, शॉल, मफलर, या अपने कार्डिगन पे बनाना चाहते हो, बच्चों की शॉल पे, बच्चों की फ्रॉक्स बनाना चाहते हो, बच्चों के कार्डिगन बनाना चाहते हो, मतलब जो भी आप इससे बनाना चाहते हो, ठीक है, एनी प्रोजेक्ट जो भी आप बनाना चाहते हो। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हम दो नीटिंग नीडल ले लेंगे, जिस पर भी आपको ये बॉर्डर बनाना है उस पर ये ले लेंगे हम, ठीक है। उस पर हम फंदे किस तरह से लगाएंगे वो ध्यान से देखिएगा। तो फंदे जैसे हम नॉर्मली लगाते हैं, दो सिलाइयों में हम ये लगाएंगे। तो दो सिलाइयों में क्यों हम लगाएंगे, देखिए इस तरह से नॉट बना के दो सिलाइयों में इस तरह से डाल देंगे। अब यहाँ पर आपको बता देती हूँ कि दो सिलाइयों में हम ये क्यों लगा रहे हैं। या अब दो सिलाइयों में हम ये इसीलिए लगा रहे हैं क्योंकि इससे क्या है, हमारा जो कास्ट ऑन है वो लूज आएगी, तो हमें लूज ही चाहिए ये, इसलिए हम दो सिलाइयों में ही इसको डालेंगे। तो जैसे देखिए हम इस तरह से फंदे लगाते हैं वैसे ही हम डाल लेंगे। और फंदे कितने लगाने हैं, फंदे लगाने हैं हमें ऑड नंबर में, जैसे तीन, पाँच, सात, इस तरह से हमने फंदे लगाने हैं, ठीक है। इस तरह से लगा लेंगे हम अपनी रिक्वायर प्रोजेक्ट की रिक्वायरमेंट के हिसाब से जितने भी आपको फंदे चाहिए। तो अब देखिए मैंने यहाँ पर नाइन फंदे लगा लिए हैं, ठीक है। अब नाइन फंदे लगाने के बाद हमने एक सिलाई को निकाल लेना है। देखिए यहाँ से एक सिलाई को मैंने निकाल लिया है। अब देखिए इस तरह से हमारे ये फंदे लूज फिर आ रहे हैं। अब जब दो सिलाई में लगाते हो आप, अगर आप बोलोगे कि हम फंदे ऐसे ही लूज लगा लेंगे तो ऐसे नहीं लगेंगे, क्योंकि ऐसे क्या होगा, आपका कहीं से ऊपर होगा फंदा, कहीं से नीचे होगा। जब आप दो सिलाइयों में लगाते हो तो उसे आपका जो देखिए ये जो स्पेस है बिल्कुल बराबर रहता है, इक्वल। इसीलिए हम ये दो सिलाइयों में फंदे लगाते हैं। जब भी आपको लूज डालने हो फंदे तो आप दो सिलाइयों में ही डालिएगा। अब आ जाइए, जब हम ऐसे फंदे डालते हैं तो यहाँ से हमारी रॉन्ग साइड पहले आती है, ठीक है। अब हमने क्या करना है, पहली रो रॉन्ग साइड से ध्यान से देखिएगा, इसी सिलाई में हमने ये बनाना है। तो देखिए पहला फंदा हम ऐसे उल्टा उतार लेंगे। अब नेक्स्ट में हमने रोज बनाना है, तो रोज किस तरह, ध्यान से देखिएगा, तो रोज किस तरह से हम बनाएंगे। पहले इस फंदे को देखिए उल्टा बनाएंगे, इस फंदे को उल्टा बना लिया, ठीक है। अब इसी फंदे को पीछे की तरफ से बनाएंगे, ध्यान से देखिएगा आप यहाँ पर, ये देखिए इस फंदे को पीछे से बनाया, फिर अगेन इस फंदे को आगे से बनाएंगे, ये तीन फंदे हमारे पास हो गए। फिर अगेन इस फंदे को पीछे की तरफ से बनाएंगे, ये देखिए इस तरह से।
ये देखिए, यह हमारे पास चार फंदे हो गए। फिर अगेन इस फंदे को आगे की तरफ से बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने ये पांच फंदे एक से बना लिए हैं, अब इनको छोड़ देंगे। ठीक है, इस तरह से छोड़ दिया। अब इस सिलाई को देखिए, यहाँ से हमने इस तरह से डालना है। ये देखिए, इन फंदों को अब पांचों का हमने एक फंदा बना देना है। तो किस तरह से बनाएंगे, एक दो तीन, पांचों को आपने पकड़ना है इस तरह से, पांचों को पकड़ लिया। ये देखिए, और अब इन पांचों का हमने एक फंदा बना लेना है उल्टा। ये देखिए, इस तरह से बना लिया। ठीक है, अब फिर से यही दो फंदे रिपीट करेंगे। अब यहाँ पर एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे। ये देखिए, एक फंदा उल्टा बनाया। अब अगेन फिर से हमने यहाँ पर रोज बनाना है। तो सबसे पहले इस फंदे को उल्टा बनाया, फिर पीछे की तरफ से बनाएंगे, फिर अगेन आगे की तरफ से बनाएंगे, फिर पीछे की तरफ से बनाएंगे, फिर आगे की तरफ से बनाएंगे। ये देखिए, अब इनको उतार देंगे ऐसे, ये सिलाई से हमने उतार दिया। अब हम इस सिलाई को इस तरह से डालेंगे। देखिए, ये देखिए, पांचों फंदे आपने यहाँ पर पकड़ने हैं, कोई भी फंदा नहीं छूटना चाहिए। इस तरह इस बात का आपने ध्यान रखना है। चाहे तो आप इस तरह से लूज करके भी एक एक फंदा इनको पकड़ सकते हो। ये इस तरह से हमने पकड़ लिया। अब इनका हमने एक फंदा बनाना है। फंदे यहाँ पर हल्के से टाइट हो सकते हैं, तो आपको जो बॉर्डर बनाने में शुरू में दिक्कत हो सकती है। ये देखिए, इस तरह से हमने यहाँ पर पांच का ये एक फंदा बना लिया। फिर आगे वाला फंदा फिर से हम उल्टा बना लेंगे। तो देखिए, आपको यहाँ पर दिखना भी स्टार्ट हो गए होंगे। ठीक है, अब अगेन फिर से हम वैसे ही बनाएंगे। देखिए, एक बार इसको उल्टा बनाया, यही हमने रिपीट करना है। देखिए, पूरा आगे तक हमने इसी तरह से अपने बॉर्डर को बनाना है। ये रोज़ हमने इसी तरह से बनाना है। एक फंदा हम उल्टा बनाएंगे और एक से हमने ये रोज़ बनाना है। देखिए, इस तरह से इसको पह एक फंदे को जो है आगे से भी बनाएंगे तो इस फंदे को हमने पीछे से भी बनाना है। ये देखिए, इस तरह से हम एक से यहाँ पर पांच फंदे बना रहे हैं और फिर हम पांच फंदों का एक फंदा बना लेंगे। देखिए, वन, इस तरह से करके इनको सबको हमने पकड़ लेना है। कोशिश करिएगा कि ये फंदे हमारे थोड़े से लूज रहें, तो आपको फिर बनाने में इसको दिक्कत नहीं आएगी।
क्योंकि जब ये फंदे टाइट होते हैं तो हमें पाँच का एक करने में दिक्कत होती है। देखिए इस तरह से हमने बना लिया, फिर एक फंदा उल्टा, फिर अगेन हम यहाँ से एक से पांच फंदे बनाएंगे। तो इसी तरह से पूरी हम इसको कंटिन्यू करेंगे। देखिए बहुत ही ब्यूटीफुल सा बॉर्डर आपका बनकर तैयार होगा। ये नीचे से एकदम से रोज की शेप आती है इस पे। अब देखिए लास्ट के फंदे को भी हमने उल्टा बना लेना है। यहाँ पर लास्ट के फंदे को उल्टा बना लिया। देखिए अब दूसरी तरफ से आ जाइए, राइट साइड से, जो यहाँ पर देखिए राइट साइड आपको दिख रही है, तो इसको पूरा देखिए हम सीधा बनाते हुए कंप्लीट कर लेंगे इस रो को। तो अब देखिए यहाँ पर आपको बॉर्डर दिखना स्टार्ट हो गया होगा, ये देखिए। अब इसके बाद आप कोई भी डिजाइन ऊपर डाल सकते हो, कुछ भी डाल सकते हो ऊपर, एक फंदा सीधा एक उल्टा इस तरह से भी डाल सकते हो, उल्टा सीधा सीधा और उल्टा उल्टा भी डाल सकते हो। ठीक है, मैं थोड़ी सी आपको बना करके बता देती हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए इसकी थोड़ी सी रोज। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसकी कुछ रोज बना ली है, सीधी सीधी ही मैंने बनाई है दोनों तरफ से। ये देखिए जब हमारा ये जो बॉर्डर बनता है हमारा ना, ये सिर्फ रॉन्ग साइड से ही हमारा बॉर्डर आएगा। ठीक है, ये बात आपको बता देती हूँ, जो हम मैंने पहली रॉन्ग साइड बोली थी वही हमारा बॉर्डर है, ये वही हमारी राइट साइड यहाँ पर बनेगी। तो देखिए इस तरह से फिर हमारा बॉर्डर आएगा। ये यहाँ पर आपको नहीं दिख रहा होगा, बिल्कुल हल्का सा दिख रहा होगा। मैं आपको दिखाती हूँ पैटर्न जिसमें मैंने बना के रखा हुआ है पहले से ये। तो देखिए जैसे जैसे हम इसको बनाते जाएंगे वैसे वैसे हमारा ये बॉर्डर देखिए कुछ इस तरह से बनता जाएगा। बिल्कुल देखिए रोज की शेप इसमें आती है, ऐसे लगता है रोज है असली। ये देखिए। सो I hope आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। आपको सीखने में कुछ भी दिक्कत आ रही है तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये देखिए इस तरह से हम इसको यूज़ करेंगे और जब देखिए आगे बाजू पे इस तरह से लगेगा तो कितना सुंदर लगेगा, नेक पर लगेगा। आप जब गले से जो स्वेटर स्टार्ट कर रहे हो उस नेक पे आप इसको यूज़ कर सकते हो। ठीक है, तो इस तरह से आप मल्टीपल प्रोजेक्ट में इसको यूज़ कर सकती हो। सो I hope आपको मेरा ये वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये डिज़ाइन कैसा लगा, कैसा लगा मेरा ये बॉर्डर। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।